प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। थंबनेल आज का आपने पढ़ ही लिया होगा। ट्वेल्व ट्वेल्व का channel message and energy updates लेके आई हूँ, जिसमें मैंने सबसे ज़्यादा तीन चक्रास को हाईलाइट किया है, जिसमें है heart chakra, root chakra and crown chakra, यानी माइंड, बॉडी, स्पिरिट। इन तीनों पे आपकी एनर्जी वर्क करने वाली है। यानी कि ये बारह बारह का पोर्टल जो है इन तीन चक्रों को लेकर के आपकी एनर्जी को हाई एंड एक्टिवेट रखेगा एंड थोड़े से यहाँ कर यहाँ पे इन चक्रास को लेकर के थोड़ी सी आपकी जो इमोशंस हैं, आपकी हेल्थ है और आपकी जो आत्मा है, जो आपकी सोल है, जो आपकी एनर्जी है, वहाँ पे इन सब का थोड़ा सा इफ़ेक्ट देखने को आपको मिलेगा। तो सबसे पहले मैं बात करूँ आपके बॉडी को लेकर, सॉरी माइंड को लेकर, तो यहाँ पे आपका माइंड जो है बहुत सारी कंफ्यूजिंग में रहेगा, क्योंकि यहाँ पे माइंड की एनर्जी पे जब ट्वेल्व ट्वेल्व पोर्टल आ रहा है तो ट्वेल्व ट्वेल्व पोर्टल ना आपको बहुत ज़्यादा रिग्रेट करवाएगा, यानी कि थोड़ा सा आपको सोचने पे मजबूर करवाएगा और आप थोड़ा सा चीज़ों को लेकर के ना थोड़ा गिल्ट में भी जा सकते हैं। या तो आप दूसरों को लेकर के गिल्ट में जाएंगे या फिर खुद आप अपने आप पर ही तरस खाएंगे कि लाइक जैसे कि आपने अपने आप में कितना सारा टाइम अपने बेकार की चीज़ों में वेस्ट कर दिया एंड आप अब कहीं तक नहीं पहुँचे हैं और बार-बार एक ही सर्किल में बार-बार आप कंफ्यूजिंग में ही बने रहे हैं, आगे कोई भी डिसीज़न ना ले पाए या, या फिर ना कुछ अचीव कर पाए। और ऐसी चीज़ों को लेकर के ना आपको कहीं ना कहीं अपने आप पर ही थोड़ा सा गुस्सा भी रहेगा और अपने लिए आप थोड़ा सा गिल्ट महसूस करेंगे। और यहीं पे कुछ जो हमारे मैस्कुलिन एंड फेमिनिन है, थोड़ी सी आपकी जो एनर्जी है वो फाइनेंस को लेकर के भी आप थोड़ा सा अपने आप को डीमोटिवेट फील करेंगे कि लाइक जैसे कि आपके जो माइंड पहले काम करता था, जैसे कि थ्री डी लाइफ को सर्वाइव करने के लिए, जैसे जैसे आपके अंदर एक क्रिएटिव साइड जो हमेशा वर्क करती थी, आपकी इमोशंस जिस तरह वर्क करते थे, तो राइट नाउ अभी आपका जो माइंड है बिल्कुल शांत एंड कुछ भी आपको जैसे समझ में नहीं आएगा। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कि आपका माइंड किसी ने बांध दिया है, बांध दिया इन द सेंस कि जैसे कि किसी ने कोई ब्लैक मैजिक कर दिया है कि आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, आप आगे का नहीं सोच पा रहे हैं। ऐसे थॉट्स आपको परेशान कर सकते हैं। बट यहाँ पे आपको एक बात ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे हम माइंड की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जो हमारा बारह बारह का जो पोर्टल है वो माइंड पर ही बहुत ज़्यादा हमारी एनर्जी को क्रिएट करेगा, यानी कि हमारी जो फीलिंग है, हमारी जो इमोशन है, उसको बहुत ज़्यादा क्या करेगा, अप्स एंड डाउन में ले जाके रखेगा। तो आपको जैसे कि माइंड की बात आ रही है, इमोशंस की बात आ रही है, तो यहाँ पे आपका हार्ट चक्रा जो है ना, आपका कभी तो बहुत हाई फील कर सकता है, हैवी फील करा सकता है, पेन हो सकता है, घुटन फील हो सकता है, या फिर सडनली आपको कुछ कुछ लोगों को यहाँ पे बिल्कुल पीस फील करा सकता है। लाइक जैसे कि आपको लगेगा कि आप किसी हेवन में आ गए हैं, आप किसी स्वर्ग में आ गए हैं, ऐसी अनुभूति आपको हो सकती है। क्योंकि जिन लोगों ने अपने आप पे काम किया है, स्पिरिचुअल वर्क अपने डेली का करते हैं एंड वो अपने आप को समझ चुके हैं कि वो इस जर्नी में होते हुए उनका रियल रोल क्या है इस लाइफ में, तो वो जो अपने आप को किसी भी परिस्थिति में या किसी भी कंडीशन में अपने आप को डिमोटिवेट नहीं कर रहे हैं, परेशान नहीं हो रहे हैं, फियर में नहीं जा रहे हैं और ना ही किसी चीज़ को लेकर के ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, तो उनकी लाइफ में ये पोर्टल भरपूर बैलेंस को लेके आएगा और आपकी इमोशंस में इतनी सारी बढ़ोतरी होगी कि आप ना, आपका जो माइंड है, आपकी जो फ्रिक्वेंसी है इमोशंस की, आप बहुत ज़्यादा लोगों की एनर्जी को कैच करेंगे। और पहले जैसे कि आप लोगों की एनर्जी को कैच करते थे तो आप ड्रेन हो जाते थे, आपको लो फील होता था, बट इस बार ये होगा कि ये पोर्टल जो है आपको मजबूत तो आप पहले से हैं, लेकिन अभी जिन्होंने अपने आप पे वर्क किया है तो अभी आप जो फील करेंगे, दूसरों की एनर्जीज़ को सेंस करेंगे, तो अब आपको ना डिसीजंस समझ में आएंगे, गाइडेंस आपको मिलेगी कि लाइक जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल किसी की लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो उसे देख के आपको अपनी लाइफ का भी आंसर मिलेगा कि आपके लिए ये गाइडेंस है। और दूसरी बात, उनको भी आप गाइड कर पाएंगे, यानी कि आपकी एनर्जी उनकी एनर्जी से कनेक्ट होकर के उनको हील करेगी एंड आपको भी वहाँ से कुछ ना कुछ जानने को मिलेगा। बट इस बार आपकी एनर्जी ड्रेन नहीं होगी, जिससे कि जब आप दूसरों के कांटेक्ट में जाते थे तो अब आपको ड्रेन फील होता था या फिर एनर्जी आपकी बहुत लॉस हो जाती थी। इस बार ऐसा नहीं होगा क्योंकि आपका हार्ट चक्रा जो है बहुत मजबूत है। जिन लोगों ने अपने आप पे काम किया है, मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ, और जिन्होंने थोड़ा सा स्टक है अपनी लाइफ में वो थोड़ा हैवी फील करेंगे, पर्जिंग वाली एनर्जी को भी फील करेंगे। लेकिन पोर्टल आते आते तक आपकी ये हाई पर्जिंग एंड पेन वाली एनर्जी जो है रिलीज़ हो जाएगी और जैसे ही आप पोर्टल में इंटर करेंगे आपका भी हार्ट चक्रा पूरी तरह से बैलेंस हो जाएगा एंड इमोशंस आपके भी हील हो जाएंगे। अब मैं बात करूँ, माइंड का हो गया, बॉडी यानी माइंड Body Spirit तीनों पे ये एनर्जी लगी हुई है इस बार बारह बारह की पोर्टल की। तो बॉडी में जैसे कि मैंने कहा रूट चक्रा, तो यहाँ पे कुछ लोगों का रूट चक्रा इतना ज़्यादा हाई एक्टिवेट रहेगा कि उनके बिहेव में, जैसे कि मैंने कहा ना जो सोल बैलेंस में है वो कुछ ऐसी हाइपर एनर्जी में रहेंगी कि लाइक उनको जस्टिक्स समझ में आएगा कि जस्टिस क्या होता है और आप भी दूसरों को जस्टिस दिलाएंगे एंड अपने लिए जस्टिस लेंगे, ठीक है। और दूसरी बात कि आपको अब ये भी समझ में आएगा कि इक्वल गिव एंड टेक क्या होता है, यानी कि एनर्जी एक्सचेंज किसे कहते हैं, कैसे आप जब आप दूसरों को वाइब्रेशन दे रहे हैं तो कैसे आप उनसे एनर्जी रिसीव करेंगे, इस चीज़ को भी आप महसूस करेंगे। यानी कि आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि अच्छी एनर्जी किसी को देते हैं, अच्छा किसी के बारे में सोचते हैं तो हम भी अच्छा ही वहाँ से रिसीव करेंगे। ये आपको बॉडी लेवल पे फील होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी ने, आपने किसी बच्चे को टच किया, किसी पेड़ पौधे को टच किया, तो वहाँ पे आपको हाई असेंशन फील होगा, एक सुंदर सा वाइब्रेशन फील होगा जो आपके पूरे मन को, आपकी पूरी बॉडी को एकदम हल्का फील कराएगा। तो ये आपको फील होगा कि किसी एनर्जी के कांटेक्ट में आके, यानी पॉजिटिव एनर्जी के कांटेक्ट में आके कैसे हम अपनी एनर्जी को चेंज कर सकते हैं, कैसे अपने आप को हाई वाइब्रेशन में ले जा सकते हैं एंड कैसे अपने बॉडी पे जो ब्लॉकेजेस हैं, जैसे कि आपको कहीं चोट लगी है, कहीं कोई आपको पेन हुआ है, तो कैसे आप उस नेचर की एनर्जी से कनेक्ट होके आप अपने बॉडी को हील कर सकते हैं। अब मैं बात करूँ रूट चक्रा के बारे में, तो यहाँ पे रूट चक्रा आपको बहुत लोगों को यहाँ पे पेन फील करा सकता है। रूट चक्रा आपको बैक पेन हो सकता है। रूट चक्रा पे कोई लाइक जैसे आपके प्राइवेट पार्ट्स में कोई इन्फेक्शन जैसा आपको फील हो सकता है, यूरिन में आपको प्रॉब्लम आ सकता है। जिनके यहाँ पे रूट चक्रा ब्लॉक के हैं उनको मैं ये बता रही हूँ, क्योंकि जैसे जैसे ये एनर्जी हाई होगी, अभी तो फुल मून भी बाकी है, न्यू मून फुल मून बाकी है, और साथ में ये पोर्टल का पोर्टल भी आपका आ ही रहा है, मतलब आ ही चुका है। तो इस पोर्टल तक का जो टाइम है इसमें आपकी ये चीज़ जो है, आपके heart chakra and root chakra बहुत हाईलाइट करेंगे, बहुत हाई एनर्जी में रहेंगे। तो कहीं ना कहीं आपने जो रूट चक्रा पे टॉक्सिक एनर्जी को कंज्यूम करके रखा था, तो ये जो टॉक्सिक एनर्जी है वो आपकी रिलीज़ होगी। जब रिलीज़ होगी, यानी कि एक, एक मैं एक नॉर्मल एग्जांपल से ये समझाती हूँ। मान लो कि आपके पास एक ग्लास है और एक ग्लास जो है वो फुल हो गया है। जब फुल हो गया है और उसके बाद आप उसे पानी ही डालते रहेंगे तो वो ओवरफ्लो करेगा, ओवरफ्लो करेगा तो अब ऑफकोर्स वो आपके इर्द गिर्द के पूरे इन्वायरमेंट को ख़राब करेगा, गीला कर देगा, मतलब आपको थोड़ा इशू हो जाएगा। तो इसी तरह जो आपके रूट चक्रा में एनर्जी ज़्यादा फिल हो गई है, वो भी टॉक्सिक, तो वो क्या कर रही है, ओवरफ्लो हो रही है। जब ओवरफ्लो है, हो रही है तो आपके बॉडी पे उसको सिस्टम्स देखने को मिलेंगे, आपको एलर्जी हो सकता है, स्किन से रिलेटेड इश्यूज़ हो सकते हैं, मतलब बॉडी जो है आपकी थोड़ा सा वीक फील करा सकती है आपको, प्राइवेट पार्ट में भी इन्फेक्शन आपको फील हो सकता है, यूरिन में प्रॉब्लम हो सकता है, डाइजेशन में प्रॉब्लम आ सकता है, या तो आपको भूख ज़्यादा लग रही होगी या फिर अगर भूख नहीं भी लग रही है, वो मतलब भूख नहीं लग रही है और भूख अगर आप खा भी रहे हैं तो आपको डाइजेस्ट नहीं हो रहा होगा। तो ये सारे सिस्टम्स जो हैं, यानी कि रूट चक्रा से और हार्ट चक्रा तक का जो आपका ये प्रोसेस है, आपके लिए अगर आपके ये सिस्टम्स अगर आपसे मैच कर रहे हैं तो आपके लिए पूरी गाइडेंस ये है कि आपके सातों चक्रा आपके प्रॉब्लम्स में आ रहे हैं और यही आपके लिए टाइम है कि आप अपनी इन दिनों मेडिटेशन करके अपने रूट चक्रा को एंड क्राउन चक्रा तक की एनर्जी को हील कर सकते हैं। और कैसे आपको अपने रूट चक्रा को हील करना है ये मैंने अपनी नेक्स्ट चैनल पे डाला है, रूट चक्रा को 10 मिनट में कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं और कैसे उस टॉक्सिक एनर्जी से इमीडिएटली डिटैच हो सकते हैं। तो ये रही आपके रूट चक्रा की बात। अगर मैं बात करूँ जो बैलेंस सोल हैं, यहाँ पे बैलेंस सोल जो हैं उनके रूट चक्रा में बहुत ज़्यादा काइंडनेस की एनर्जी जनरेट होगी, यानी कि आपका रूट चक्रा बहुत अच्छे से एनर्जी को एम्ब्रेस करेगा और यही एनर्जी आपके बाकी के चक्राजों में जाएगी। तो आपके अंदर ना ये आपके अंदर से एक ऐसा इमोशंस पैदा होगा कि लाइक जैसे दूसरों के प्रति दया और काइंड वाली एनर्जी आएगी, आप दूसरों के लिए बहुत ब्लेसिंग्स करेंगे, दूसरों के लिए हेल्प करेंगे, अगर किसी को बॉडी से रिलेटेड इशू है तो उनकी आप हेल्प करेंगे। और जैसे मैंने अभी कहा कि ये जो एनर्जी है रूट चक्रा की, तो यहाँ पे टच वाली एनर्जी, एक्सचेंज वाली एनर्जी है। तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा कि आप कैसे दूसरों के, आप अपनी एनर्जी से, आप अपनी प्योर पावर से, लाइट से कैसे आप दूसरों को हील कर सकते हैं और कैसे उनसे आप बहुत अच्छी एनर्जी रिसीव कर सकते हैं। तो इस तरह के सेटअप को, इस तरह के एनर्जी एक्सचेंज को हमारे जो बैलेंस सोल हैं वो समझेंगे और यहीं से आपके रूट चक्रा की जब एक्टिवेट हो रहा है तो यहीं से आपके बहुत सारे स्किल्स जो हैं डेवलप होंगे, जैसे कि साइकिक पावर डेवलप होगा, जिससे आपको कहीं ना कहीं साइकिक पावर पे काम करने का इच्छा हो सकती है, या फिर आप यहाँ पे बहुत सारी सोल जो है अपने सोल पर्पस से जुड़ सकती हैं, जैसे टैरो कार्ड रीडर है, गाइडेंस है, एवरीथिंग, कुछ भी टीचिंग लाइन में आप मतलब दूसरों को सिखाने का कोई भी काम यहाँ पे आपका शुरू हो सकता है जो बैलेंस सोल में है। यानी कि यहाँ पे आपको बारह बारह का पोर्टल जो है प्योर पोटेंशियल देगा, स्ट्रेंथ देगा और बहुत सारी पावर आपको प्रोवाइड करेगा, जिससे कि आप आगे के डोर ऑप्शन ओपन कर सकें एंड लोगों को आप हील कर सकें और लोगों को आप गाइड कर सकें। तो आपका यहाँ पे थ्री डी लाइफ जो है पूरी तरह से बैलेंस में होगा और जैसे ही आपका बैलेंस यहाँ पे शुरू होगा और आपका सोल पर्पस शुरू होगा, वहीं दूसरे पल आपके जो अगर नो कॉन्टैक्ट में है, आपका सेपरेशन चल रहा है, तो वहीं से दूसरी तरफ से आपको यहाँ पे ये गुड गुड न्यूज़ भी मिलेगा कि आपके पार्टनर से आपका रिकन्सिलेशन हो जाएगा या कांटेक्ट में आप आ जाएंगे। ये यहाँ तक का एनर्जी है जो बैलेंस में है और जो नहीं बैलेंस में है वो मैं बचा बता चुकी हूँ। अब मैं बात करूँ यहाँ पे स्पिरिट के बारे में, तो स्पिरिट जो है हमारी माइंड बॉडी स्पिरिट, यानी तीनों चीज़ों पे हमारा ये क्राउन चक्रा की एनर्जी जो है इस बार आई है, सॉरी बारह बारह पोर्टल की एनर्जी आई है। तो अब हम बात करेंगे स्पिरिट स्पिरिट गाइड स्पिरिट की, तो यहाँ पे यानी आत्मा की हम बात करें तो ये है हमारे क्राउन चक्रा से कनेक्टेड। तो क्राउन चक्रा यहाँ पे ना आपका थोड़ा सा आपको जो लोग बैलेंस में नहीं है मैं उन्हीं का ही बताऊंगी, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग में रहेंगे, रास्ता आपको नज़र नहीं आएगा और ये पोर्टल की एनर्जी जो है आपको बहुत फीलिंग में लेके जाएगी एंड आपके अपनों का रियलिटी आपको सामने दिखाएगा एंड फेस रिवील होंगे। और थोड़ा सा आपको ना जो लोग आपकी लाइफ से चले गए हैं उनको लेकर के आपकी लाइफ में मतलब आपके अंदर से बहुत पेन या पर्जिंग वाली एनर्जी को आप फील कर सकते हैं। दूसरी बात यहाँ पे हमारे जो बैलेंस सोल नहीं है जिसको इस पोर्टल का इफ़ेक्ट थोड़ा सा हो सकता है, क्योंकि जिनके चक्रास जो बैलेंस नहीं है उनको ये प्रॉब्लम हो सकता है थोड़ा आपको फील करना पड़े। तो यहाँ पे आपको यही है कि जो चीज़ चली गई है उससे आपको बाहर उभरना होगा, क्योंकि अभी भी आपके पास कुछ ऐसा शेष है जिसकी तरफ आपका ध्यान नहीं है। अगर आप उस तरफ ध्यान देंगे, यानी कि आपके पास क्या शेष है, आपकी एनर्जी। अगर आपकी एनर्जी जो बची है उस एनर्जी पे अगर आप फोकस करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, तो वही एनर्जी आपके हर चीज़ को क्या कर देगी, बैलेंस कर देगी एंड हर चीज़ को आपकी विश को फुलफिलमेंट में लेके आ जाएगी। लेकिन अगर अभी आप पास्ट को लेकर के सोचेंगे या जो चला गया है उसी के बारे में सोचेंगे, तो यहाँ पे आपकी सोल जो है डाउन पोजीशन पे जाएगी, जिसके चलते आपको आगे सर्वाइव करने में बहुत प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि यही एक ऐसी कंडीशन होगी जहाँ आपका माइंड, बॉडी, स्पिरिट तीनों ही अनबैलेंस हो जाएंगे। तो आप थोड़ा सा डिप्रेशन की एनर्जी में जा सकते हैं, जहां आपको बहुत आ, मतलब मेजर प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल सकती है। क्योंकि आप जब आ, जब आपका क्राउन, माइंड, बॉडी ये तीनों ही अगर अनबैलेंस होंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे एनर्जी डिस्ट्रैक्ट हो जाएगी और पूरी तरह से आप डिटैच होने के लिए आपके मन में अनेकों विचार आएंगे, जिससे कि मतलब कि आप शादी नहीं करेंगे, आप साधु संन्यासी बन जाएं, या फिर आप बिल्कुल सबको किस घर परिवार त्याग दें। कुछ ऐसे इमोशंस आपके मन में आएंगे जो कि सही नहीं होंगे। क्योंकि यहाँ पे जो बात आ रही है ना, सोल की बात आ रही है, एनर्जी की बात आ रही है, तो ये पोर्टल आपको ये बता रहा है कि अगर आपके पास से कुछ चीज़ ख़राब हो गई है, आपके रिश्ते ख़राब हो गए हैं, कोई चीज़ आपकी नहीं बनी है, तो अभी भी आपके पास वो पोटेंशियल, वो स्ट्रेंथ बाकी है, वो लाइट आपके अंदर बाकी है। अगर फिर से उसे आप साइन अप करके उसके उसे उसके साथ कनेक्ट होकर के आप अपनी बिगड़ी हुई चीज़ों को ठीक कर सकते हैं एंड आप लाइफ में और कुछ भी अचीव कर सकते हैं जो अभी आपका वेट कर रहा है। बट क्या है कि अभी आपका ध्यान नहीं हो सकता, क्योंकि अभी आपका ध्यान जो है थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन की वजह से उन चीज़ों पे है जो चीज़ें आपकी लाइफ से चली गई हैं या लाइफ आपकी लाइफ में वो अब सर्व नहीं हो पा रही हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा रहेगा। और जो सोल यहाँ पे बैलेंस है, जो हमारी सोल बैलेंसिंग में चल रही है, उनके लिए बहुत बहुत बधाई हो, क्योंकि आपके लिए बहुत सारे पोर्टल है, मतलब ये बारह बारह का पोर्टल बहुत सारी ब्लेसिंग्स को, बहुत सारे रिवॉर्ड्स को लेके आया है, जहाँ पे आपकी प्रॉपर तो हीलिंग होगी। जिनका चक्रास बैलेंस है, जिनकी एनर्जी बैलेंस है, पूरी तरह से आपका माइंड, बॉडी, स्पिरिट तीनों तरीके, मतलब तीनों लेवल पे आपका हीलिंग होगा। बॉडी में आप एक अजब अजीब सा ही अट्रैक्शन पाएंगे, एक नई शाइनिंग वाली एनर्जी आप पाएंगे। आपका फेस जो है बहुत ग्लो करेगा, आपका बॉडी बहुत ग्लो करेगा। एंड आपके बॉडी में लेकर के जैसे कुछ इशू चल रहे थे, जैसे कि आप बहुत फैट जमा हो गया था या बहुत आप अजीब लगते थे पहले, तो अभी आपका बॉडी लैंग्वेज जो है बिल्कुल परफेक्ट बैलेंस में आप देखेंगे आने वाले कुछ समय में, क्योंकि पोर्टल जो है ना आपको पूरी तरह से नवाजेगा। अब ये आपके ऊपर है कि आप किस एनर्जी में, आप जिस एनर्जी में हैं उसको वो डबल करेगा ये बारह बारह का पोर्टल जो है, क्योंकि यहाँ से आपकी, अगर मैं कम शब्दों में कहूँ तो बारह बारह पोर्टल जो है अवेकनिंग का पोर्टल है। ये यहाँ पे आपके उन चीज़ों को, उन हिस्से पे लाइट डालेगा जहाँ पे आपने बहुत समय से काम नहीं किया है, तो आपके अंदर से उन चीज़ों को लेके आएगा जिनको अब जाने की ज़रूरत है। तो ये बारह बारह का पोर्टल आपकी उन चीज़ों को ठीक करेगा। और वहीं पे अपोजिट ये है कि जो चीज़ आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे और जिसको वेट करके आपने छोड़ दिया और आपने अपने आप को बैलेंस कर लिया और आगे बढ़ गए, तो अब ये उन चीज़ों को देगा। यानी कि वो जो इन, जिन हिस्सों पे आपने काम किया था बट आपने डिवाइन को सरेंडर करके छोड़ दिया, तो अब डिवाइन की वो मतलब टाइमिंग है कि अब वो उनको आपको रिवॉर्ड के रूप में, एक एज ए गिफ्ट के रूप में आपको प्रोवाइड किया जाए। तो मैंने जैसे कहा आपको फुल हीलिंग आपको यहाँ मिलेगा, माइंड आपका बिल्कुल बैलेंस में रहेगा, कुंडलिनी आपकी जो है पूरी तरह से राइज होगी, सोल पूरी तरह से एक्टिवेशन में आएगी, लाइट में आपकी बॉडी होगी, क्योंकि आप पूरी तरह से बॉडी के जो ग्लो है, आपका जो ऑरा है पूरी तरह से दमकेगा, पूरी तरह से चमकेगा, जो आपके बॉडी पे दिखाई देगा, आपको ये खुद फील होगा क्योंकि आपकी बॉडी पूरी तरह से ग्लो करेगी। और दूसरी बात, अगर आपका मैटेरियल लाइफ में कोई आ, काम नहीं बन रहा था या कोई इशू चल रहा था, घर प्रॉब्लम, घर को लेके या जॉब कैरियर को लेके, तो वहाँ भी ये पोर्टल आपकी हेल्प करेगा। ये उन लोगों के लिए है जो बैलेंस में हैं, जिन्होंने पूरी तरह से सारी चीज़ों को क्या किया था, सरेंडर किया था, अब उनकी बारी है पूरी तरह से रिवॉर्ड्स पाने की। और सबसे बड़ी बात, जो बैलेंस यहाँ पे सोल हैं उनकी लाइफ में रीयूनियन पॉसिबल होने वाला है। रीयूनियन नहीं बल्कि आपकी लाइफ में शादी, जिसे हम कहते हैं मैरिज कॉन्ट्रैक्ट आपका क्लियर होगा। तो यहाँ पे प्रॉपर आपका प्योर एनर्जी है, बस ये आपके ऊपर है। बस ये है कि आप जिस जिस एनर्जी में है उस उस एनर्जी पे ये पोर्टल वर्क कर रहा है, पूरी तरह से अवेकनिंग लेके आया है, पूरी तरह से उस पर काम करेगा जहाँ पे आपने काम नहीं किया। ठीक है, तो ये आई होप मैं आपको इन तीनों चीज़ों को अच्छे से समझा पाई हूँ। और एक बात जो मैं कहना चाहूँगी आज के इस चैनल में कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो एनर्जी रहेगी प्रेजेंट होगी, जैसे कि हमेशा हम बोलते हैं ना कि वॉयलेट फ्लेम और वाइट लाइट, ब्लू लाइट, तो आज यानी ये पोर्टल जो है गोल्डन लाइट से कनेक्टेड है। तो गोल्डन लाइट के चैनल मैसेज मैं आपको कल बताऊंगी, लेकिन अभी बस आपको ये ध्यान रखना है कि अभी इन चीज़ों को आपको जो जो मैंने बताए हैं उनको ठीक करना है, अपने चक्रास पे काम करना है, रूट चक्रा पे खासकर आपको ध्यान करना है, क्योंकि वहीं से एनर्जी हमारी शुरू होती है और क्राउन पे जाके हमारी ख़त्म होती है। तो क्राउन, अगर आप रूट को अच्छे से एक्टिवेट करते हैं, बैलेंस करते हैं, तो क्राउन तक आपकी एनर्जी आगे पहुंचेगी, राइज करेगी और वहाँ तक आपके चक्रास हील होंगे और फिर आपकी लाइफ में वो सब अचीव होगा जो इस पोर्टल में मिलने वाला है। तो अभी दो से चार पाँच दिन बाकी हैं, इसमें आप बैलेंस कर सकते हैं। अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो फिर से मैं रिपीट करूँगी कि मेरा दूसरा चैनल है AROHI SPIRITUAL COACH, वहाँ आप उस रूट चक्रा के वाले मेडिटेशन को जाके कर सकते हैं। चार पाँच दिन करेंगे आपको खुद रिज़ल्ट पता चल जाएगा। ओके, तो या गाइस ये है आज का चैनल मैसेज, एनर्जी अपडेट्स। अगर आपके साथ रेजोनेट हुआ है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा, एंड जो भी आपके कुछ क्वेश्चंस एंड डाउट्स हैं वो भी आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। तो इसी के साथ मैं चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।